इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
France, India and Greece are weaponizing Armenia against us.
क्या अज़रबैजान के जो प्रेसिडेंट हैं वो भारत को धमकी दे रहे हैं? अज़रबैजान भारत पर भड़का हुआ क्यों है? क्यों वो भारत ही नहीं फ्रांस और ग्रीस को भी टारगेट कर रहा है? UN climate change conference COP 29 में क्लाइमेट चेंज के बदले अज़रबैजान भारत की बात क्यों कर रहा है? नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो जैसा कि आप समझ चुके हैं कि आज के एपिसोड में बात होने वाली है अज़रबैजान की। अज़रबैजान मिडिल ईस्ट का एक देश है। छियासी हजार छह सौ स्क्वायर किलोमीटर के एरिया वाले इस देश की करीब 97% जो आबादी है वो मुस्लिम है और 3% के करीब क्रिश्चियंस हैं। भारत की राजधानी नई दिल्ली से अज़रबैजान की राजधानी बाकू की जो हवाई दूरी है वो तकरीबन 2806 किलोमीटर की है। अज़रबैजान से भारत के रिश्ते बहुत पुराने हैं, लेकिन आज ये देश भारत पर ही भड़का हुआ है, भारत को धमकी दे रहा है। आज के इस वीडियो में हम अज़रबैजान की इस धमकी की वजह तलाशेंगे, साथ ही साथ यह भी बताएंगे कि अज़रबैजान की यह धमकी कितनी गैर जिम्मेदाराना है, बेवजह है, और यह भी बताएंगे कि इस धमकी के पीछे की असल कहानी क्या है, इनसाइड स्टोरी क्या है।
अज़रबैजान की स्टेट न्यूज एजेंसी अजर टॉक की इस हेडलाइन को देखिए। लिखा है, हम ये बैठे बैठे नहीं देख सकते कि फ्रांस, भारत और ग्रीस अर्मेनिया को हमारे खिलाफ हथियार दे रहे हैं। और यह बयान है अज़रबैजान के राष्ट्रपति का। अज़रबैजान की कैपिटल सिटी बाकू में संयुक्त राष्ट्र संघ का क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस हो रहा है। 23 अप्रैल को प्रेसिडेंट इल्हाम अलीयेव कॉन्फ्रेंस में आए लोगों का स्वागत कर रहे थे, लेकिन इसी दौरान उन्होंने क्लाइमेट चेंज से हटकर बयान देना शुरू कर दिया। यह बयान था भारत के खिलाफ, यह बयान था फ्रांस और ग्रीस के खिलाफ। अलीयेव ने आरोप लगाया कि भारत, फ्रांस और ग्रीस अर्मेनिया को अज़रबैजान से लड़ने के लिए हथियार दे रहे हैं।
We cannot sit and wait, seeing how France, India and Greece are weaponizing Armenia against us. And do it openly, demonstratively, and as if trying to uh, prove something to us. We cannot just sit and wait. And we openly express this position to Armenian government and to those who want to take care of Armenia now.
We will have to take serious measures if we see a serious threat to us.
सुना आपने, अज़रबैजान के राष्ट्रपति कह रहे हैं कि वो चुपचाप नहीं देख सकते कि भारत, फ्रांस और ग्रीस आर्मेनिया को उसके खिलाफ मदद पहुंचाए। तो क्या अज़रबैजान के प्रेसिडेंट ये कह रहे हैं कि वो भारत, फ्रांस और ग्रीस के खिलाफ कोई मोर्चा खोलेंगे?
एक्चुअली ये पूरा मामला अज़रबैजान और अर्मेनिया के बीच चल रही लड़ाई से जुड़ा है। दोनों देशों के बीच 1988 में शुरू हुआ नगोर्नो काराबाख विवाद आज तक जारी है। 1988 से लेकर 1994 तक अर्मेनिया और अज़रबैजान के बीच लड़ाई चलती रही। 93 में अर्मेनिया ने नगोर्नो काराबाख समेत अज़रबैजान के एक हिस्से पर कब्जा कर लिया था। रूस की मध्यस्थता के बाद ये लड़ाई रुक गई थी, लेकिन साल 2016 में यानी कि 2016 में ये विवाद फिर भड़क गया। चार दिन की भीषण लड़ाई के बाद सीज फायर हुआ। 2020 में यानी कि साल 2020 में दोनों देश एक बार फिर इसे लेकर भिड़ गए आपस में। तब से दोनों देशों के बीच झड़पें होती रहती हैं।
इस विवाद के निपटारे के लिए आर्मेनिया और अज़रबैजान के बीच पीस टॉक जारी है और यह दावा किया जा रहा है कि दोनों के बीच समझौता भी हो गया है और समझौता भी अज़रबैजान की शर्तों पर हुआ है। इस विवाद को खत्म करने के लिए आर्मेनिया ने अपने कब्जे वाले इलाके के चार गांवों को अज़रबैजान को सौंपने के लिए हामी भर दी है और दुनिया के कई देशों ने दोनों देशों के बीच हुई इस पीस डील का welcome भी किया है।
तो भाई अज़रबैजान अपनी शर्तों पर अर्मेनिया से जब डील कर रहा है, उसे चार गांव वापस मिल रहे हैं, यानी अर्मेनिया से उसका विवाद खत्म ना भी कहें तो ठंडा जरूर पड़ रहा है। फिर अज़रबैजान के प्रेसिडेंट को भारत, फ्रांस और ग्रीस पर अग्रेसिव कमेंट करने की जरूरत क्या पड़ गई? असल में दोनों देशों के बीच डील तो हो रही है और वो भी अज़रबैजान के हिसाब से हो रही है, लेकिन अज़रबैजान का इरादा अभी भी जो है वो लड़ाई की तरफ है।
पिछले साल सितंबर में ही दोनों देशों के बीच सीधी लड़ाई छिड़ने के आसार बन चुके थे। पॉलिटिको की 19 सितंबर की इस खबर को देखिए, लिखा है कि अज़रबैजान ने नगोर्नो काराबाख से अर्मेनियाई लोगों को खदेड़ने के लिए हमले की शुरुआत कर दी है। अज़रबैजान के अग्रेसिव अप्रोच को देखते हुए आर्मेनिया लगातार ये आरोप लगा रहा है कि अज़रबैजान फुल स्केल वॉर की तरफ बढ़ रहा है। यूरेशिया नेट की यह खबर इसी साल फरवरी की है। बीबीसी की यह खबर दो दिन पहले यानी 24 अप्रैल की है। इसमें भी लिखा गया है कि आर्मेनिया के लोगों को अज़रबैजान के साथ लड़ाई छिड़ने का डर है, वो भी पीस टॉक के दौरान।
यानी अज़रबैजान के लिए किसी मीडिएशन, किसी पीस टॉक की कोई अहमियत नहीं है और तभी अर्मेनिया अपने बचाव के लिए अपने डिफेंस को मजबूत कर रहा है। अर्मेनिया ने अपने डिफेंस के लिए अपनी जरूरतों के हिसाब से कई देशों से हथियार खरीदे हैं। इन देशों में भारत भी शामिल है। लेकिन अर्मेनिया ये तब कर रहा है जब अज़रबैजान ने अर्मेनिया के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए अपनी आर्मी को जबरदस्त तरीके से मजबूत कर लिया है।
और इसमें उसने तुर्की और पाकिस्तान से डिफेंस प्रोडक्ट्स, वेपन्स खरीदे हैं।
तुर्की और अज़रबैजान के बीच वैसे तो उन्नीस सौ बयानवे से ही इस तरह के समझौते हो रहे हैं। फोर्ब्स की यह खबर साल 2021 की है। क्या लिखा है इस खबर में देखिए, लिखा है कि तुर्की और अज़रबैजान के बीच मिलिट्री कोऑपरेशन तेजी से बढ़ रहा है। तुर्की के साथ अज़रबैजान के डिफेंस रिलेशंस जो हैं वो लगातार बढ़ते चले गए। सबसे बड़ी बात कि तुर्की खुलेआम नागोर्नो काराबाख के मुद्दे पर अज़रबैजान का सपोर्ट करता है। तुर्की के साथ मिलकर अज़रबैजान ने पाकिस्तान से भी डिफेंस डील कर ली है। पाकिस्तान ने अज़रबैजान को 1.6 बिलियन यूएसडी डॉलर में J F seventeen C fighter jet बेचने का सौदा किया है। इतना ही नहीं, अज़रबैजान ने इजरायल के साथ भी डिफेंस डील की है। हाल ही में उसने सर्बिया के साथ भी अग्रीमेंट किया है। कहने का मतलब यह है कि अज़रबैजान ने भी दुनिया के कई देशों से हथियार खरीदे हैं।
भाई अज़रबैजान को अगर लगता है कि आज नहीं तो कल उसकी अर्मेनिया से लड़ाई हो जाएगी, इसके लिए वो अपनी सेना को, अपने डिफेंस को मजबूत कर रहा है, तो ये उसका फैसला है। लेकिन उसकी दिक्कत ये है कि अगर अर्मेनिया भी ऐसा कर रहा है तो उसके पेट में दर्द शुरू हो जाता है।
तो अर्मेनिया ने भी अपने डिफेंस को मजबूत करने के लिए नए डिफेंस पार्टनर्स तलाशने शुरू कर दिए। अर्मेनिया ने भारत से Pinaka multi barrel rocket launcher खरीदे हैं। अर्मेनिया भारत की Akash surface to air missile में भी इंटरेस्टेड है और इसकी डील पर भी लगातार बातचीत चल रही है। इतना ही नहीं, अर्मेनिया ने भारत से एंटी ड्रोन सिस्टम भी खरीदा है। भारत में बनी M A R G one fifty five M M self propelled howitzer guns भी आर्मेनिया पहुंच रही हैं। भारत अर्मेनिया को सबसे ज्यादा हथियार देने वाला सबसे बड़ा देश बन चुका है। ठीक इसी तरह अर्मेनिया ने फ्रांस और ग्रीस के साथ भी अपने डिफेंस रिलेशंस डेवलप किए हैं, लेकिन अर्मेनिया का भारत, फ्रांस और ग्रीस के साथ डिफेंस पैक्ट करना, हथियार खरीदना अज़रबैजान को पच नहीं रहा।
अब ये तो गजब बात है ना भाई, अज़रबैजान ने तुर्की से हथियार खरीदे, पाकिस्तान से फाइटर प्लेन खरीदे, इजराइल और सर्बिया से डील की, तो ठीक, लेकिन अगर अर्मेनिया अपने डिफेंस को मजबूत करने के लिए दूसरे देशों से डील करे, वहां से हथियार ले, तो वो गलत।
अज़रबैजान के प्रेसिडेंट ने जब कोप 29 की अपनी स्पीच में भारत पर आरोप लगाए तो भारत ने इसका जवाब भी दिया। भारत ने कहा कि अर्मेनिया से उसकी डील अपने डिफेंस इंडस्ट्रीज को बूस्ट करने और एक्सपोर्ट सेक्टर को बढ़ाने की है।
We have very good relations with both Azerbaijan and with Armenia. But apart from that, we also have a Make in India policy to promote defense exports.
तो अब आपको समझ आ गया होगा कि अज़रबैजान के प्रेसिडेंट भारत पर इतना भड़क क्यों रहे हैं। लेकिन दोस्तों, कहानी जो है वो यहां खत्म नहीं हुई है। इस कहानी के पीछे भी एक लंबी कहानी है और इस कहानी का मेन किरदार है तुर्की।
दोस्तों, तुर्की एक ऐसा देश है जिसका पाकिस्तान से बहुत याराना है। तुर्की के नेता एर्दोगान मुसलमानों के खलीफा बनना चाहते हैं। इस्लाम के नाम पर वो पाकिस्तान का हमेशा साथ देते हैं। कश्मीर के मुद्दे पर भी वो भारत के खिलाफ रहते हैं। यूएन में कश्मीर मुद्दे को उठाते हैं। इतना ही नहीं, तुर्की ने भारत के खिलाफ पाकिस्तान की आर्मी को मजबूत करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी है।
लेकिन तुर्की ने भारत को घेरने के लिए मलेशिया और मालदीव्स को भी अपने ग्रिप में ले लिया है, वो भी तब जब भारत ने आगे बढ़कर भूकंप से तबाह हुए तुर्की को हर तरह से मदद पहुंचाई थी।
अपने इसी नेक्सस को आगे बढ़ाते हुए उसने अज़रबैजान को भी एंटी India ग्रुप में शामिल किया हुआ है। तो भाई भारत को भी तो अपने खिलाफ बन रहे इस नेक्सस का जवाब देना था।
तुर्की भारत को घेरने की कोशिश कर रहा था तो भारत ने तुर्की को घेरने के लिए चक्रव्यूह तैयार कर दिया। तुर्की अज़रबैजान को डिफेंस सप्लाई कर रहा था तो भारत ने आर्मेनिया पर फोकस किया और इसमें उसे कामयाबी भी मिली। आर्मेनिया तुर्की और अज़रबैजान दोनों का पड़ोसी है। जब भारतीय हथियार आर्मेनिया पहुंचने लगे तो इससे तुर्की और अज़रबैजान दोनों पर प्रेशर पड़ने लगा। इसके बाद भारत ने सीधे तुर्की को टारगेट किया। इसके लिए उसने ग्रीस से अपने रिलेशंस को मजबूत किया। ट्रेड के बाद अब दोनों देश डिफेंस सेक्टर में तेजी से काम कर रहे हैं और ग्रीस भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने की तैयारी में है। ग्रीस और तुर्की की आपस में नहीं बनती है, कई बार हालात लड़ाई तक पहुंच चुके हैं। ऐसे में भारत की सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस अगर ग्रीस पहुंच जाती है तो यह तुर्की के लिए बहुत बड़ा खतरा साबित होने वाली है।
इसके साथ ही भारत ने साइप्रस से भी कई एग्रीमेंट्स किए हुए हैं। साइप्रस का भी तुर्की से 36 का आंकड़ा है, यानी भारत ने अब तुर्की को तीन तरफ से घेर लिया है। तुर्की का चौथा पड़ोसी देश है ईरान, जिससे भारत के बड़े अच्छे संबंध हैं। यहां तक कि अर्मेनिया तक हथियार पहुंचाने में ईरान की सरजमी का ही इस्तेमाल किया गया और ईरान के रास्ते ही पहुंचा है, ऐसा कहा जाता है। साफ है कि भारत ने तुर्की को उसके ही खेल में फंसा दिया है। पाकिस्तान के प्यार में पड़े तुर्की को भी अब यह साफ नजर आने लगा है और अज़रबैजान के प्रेसिडेंट का भारत पर दिया यह बयान भी तुर्की का ही डिक्टेट किया हुआ है। मैं बार-बार कहता हूं ना कि जियोपॉलिटिक्स बहुत इंटरेस्टिंग है गुरु। यहां जो स्ट्रेटजी बनती है वो बहुत दिनों बाद दुनिया को नजर आती है। तो भारत की इसी स्ट्रेटजी में तुर्की फंस चुका है और उसके साथ-साथ अज़रबैजान और पाकिस्तान को भी इसके नतीजे झेलने होंगे। यकीन मानिए, शायद आज आप मेरी बातों पर भरोसा ना करें, विश्वास ना करें, लेकिन आने वाले वक्त में आप कहेंगे कि मैंने बात सही कही थी। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। साथ ही जिन लोगों ने Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई आपसे आग्रह है, अनुरोध है, Defence Detective को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी ही डिफेंस और जियोपॉलिटिक्स से जुड़ी जो खबरें हैं मैं आप तक पहुंचाता रहूं। और हाँ, बेल आइकन जरूर प्रेस करें क्योंकि तभी नोटिफिकेशन मिलेगी। वैसे यूट्यूब बाबा का मेरे ऊपर कुछ ठीक चल नहीं रहा है मामला, <laughs> यूट्यूब बाबा खफा है मुझसे। खैर कोई बात नहीं, हम अपना काम ईमानदारी से करते रहेंगे, चीज़ों को लाते रहेंगे, बाकी सब आप लोगों के हाथ में। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।